हलो फ्रेंद्स वालकम चु पूर्वानी लेज्जिगेशन वी आर गूंग चु लर्न न्यू चैप्टर फॉम लप्पीं इस सप्लीमेंटी रिडर इंग्लिश सेकंड लेंग्विज स्टानर ट्वैल रीड नंबर शिक्स अंद नेम अब दे चैप्टर इस आई मिस यू मदर खुबज अद्भूद, खुबज सुन्दर अने खुबज टची एकदम जे चैप्टर छे छे एक माता अने एनी पुत्री वच्चे ना जे सब्बंद छे एनी वात आपाट नी अंदर खुब सरस्रते करवा माहावी छे आपाट जो टुकमा समजोनो प्रयास करिया दोस्तो तो आपाट माजे लेखिका छे एक पोतानी माता विश्यनु भरपूर वर्णन करे छे लेखिकानी माता सित्तेर वर्ष्णी होवा छता ते खुब कारे सक्षम छे तेने लखवानो खुब शोख होई छे तदु प्रांध ते प्रकुदी प्रेमी पन होई छे तेने तेनी ब उक मांथी लेखिका जणावे छे के तेने कुटूंब, प्रकुरूती, मित्रो, प्राणियों, संगीत औने बिजी घणीबदी वस्तुओ प्रत्य अनहद लगाव हतो। लेखिका ने पोतानी माताना मृत्त्युना एक महिना पछी तेनी नोंद वाचवा मड़ी। लेखिका ये वाचवानू बंद कर दिदू हतो। कारण के तेनी माता त्यारे जीवित हता। अने तेना जीवन ना छेला बे महिना खुब पीडा दायक हता। लेखिका ये एक महिना सुधी होस्पिटल मा वाचवानू चालू राख्यू। लेखिका ये आस्चर ये ए वाचवानू हतो। के तेनी माता ने तेना स्वास्थ विशे पूर्ती कारजी नथी। अत्वा तो तेने जे कैंसर छे तेना थी ते अजान छे। तेम छता पण ते प्रकृतिने चाहती हती। अने जीवन नानी बाबतों ने पण। लेखिका नी माता वदू लांबो समी पथारी पर बेसी शके तेम न होवा छता पण तेने तेना पोत्र ना बड़्डे पर नोध लखी ने शुबेच चापई। जारे एक दिवस लेखिका ये बारीक होली तेने तेनी माता ने बाहार नी प्रकृति विशे जान करी। जार खुब सरस मजानों आपाट छे दोस्तो आयनों खुब टूको परी चे में तमने आपियो छे परन्तु हवे आपड़े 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 विगतवार वर्ड बाइवर्ड, लाइन बाइण बाइण समझों प्रयास करिये तमने वदारे ख्यालाव छे क्या पाड़नी अं अर मिव ख्यालाव दूको परस में वाद बाइण जे ख्यालाव लिगत परन्तू हा प regarde प्रयां पर्ड लाइण पाड़े गता हान्यों जार्व इतलम के आपड़े शे पर बाइण एण बाइण सम्मा भासिचिण प्राइण सव्यरा पर दूमने बádर्ड जाख नब अगर शुक एचे के ते तेनी माता एनी इच्छा ती के ते माई बुक माँ पोता ना विचारो औने याद ने अंकित करें के लखे एक वक्षत ते डिनर माटे आवया औने मने कहिँ के तेने तेनी बुक लखवानू शरू करियू हतु अथा तो शरू करियू छे अगनी तेनी अंदर हतो मित्रो पोता नी बुक जचे लखवानू शरू करें छे तेरे नाताला तरण दियोस पच्छी तेने गैंसर जचे ए डिटेक्ट थाई छे ध्यानमा आवयू छे अने तरण महिना पच्छी जए इनु देहांत थाई जए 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 बुत्यू थाई जए हावय जए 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 ऐफ लग जए शरू लिटेक्ट थाई जए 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 अने विश्वनी सुन्दरतानों विदाई आप पी मने खुबज मुश्किल लाग शे। मलब कि आज येने हूँ चाहू छेने छोडी ने के विरते हूँ जेश। I read these words for the first time when I was surrounded by packing boxes in my mother's apartment a month after her death. मारी माताना मृत्यूना एक महिना पची तेमना अपाटमेंट मां हूँ box packing करती हती त्यारे में प्रतम वकत आशब्दो सामबढ़िया आथा तो आजे बुक छे हमायने जोया हाशे I try to picture her face as I read the words but the memories of the last two months are as she lay dying were too painful I closed her book खुबज विचित्र परिस्ति मां एमुकाई गया छे के वाच्ती वड़ाय मने तेमनों चहरों याद करियो अथो याद आवे परन्तु छला बे महिना ते पथारी वश रता अने तेनी पीडा तेने खुबज हाती अन ए जे पीडा छे एने याद करवा थी एना चहरा पर जोय शक्ती हाती एटले तेने ये शु करियो she closed her book तेनी ये तेने माता ने जे बुक छे ये बंद कर दिदी अगल जोय शुत है चे दोस्तों on a rainy Sunday afternoon one year from the day my mother was admitted to the hospital एक वरसादी रहवार नी बोपरे मारी माता ने hospital मां दाखल करवा मां आगया हाता ए समय नी आवाद छे त्यार नी आवाद छे I suddenly knew that time had come to remember and honor her life and her death आ परिस्थिति मां मने आचानक अच खबर पड़ी के ए समय आवी गयो छे के तेमना जिवन अने मृत्यूने मान आप वानो छे मालब she was in a critical condition अवा कदाच death अने मृत्यू वच्चे जे छे ना mother जे छे ए जिवी रहा हाता ए भी परसेद सजानी छे अड़ले के छे के the time has arrived For a month I kept on reading the notebook I had kept during her hospitalization and my mother's book अने हवे के छे के एक महीना सुधी में नोट बूक वाच्वानो चालू राख्यू में मारी मातानी बूक ते होस्प्रमा हता त्यारे राकी हती but when she was admitted when I finished reading के जारे में वाच्वानो पूर्ण कर्यू when I जारे के एक नवी अने जुदी रिते अथवा तो ए जे वाच्वानो हतू ए में पूरू कर्यू I realized that my mother was no longer lost to me in some new and different way I had regained वाले के पाच्वा प्राप्त कर्या हर जारे में बूक पूरी करी तयारे मने खबर पड़ी के मारी माता मने छोडवा मांगता न हता कईक नवी अने जुदी रिते में तेमने पाच्वा मेडवया छे that means with the help of that book she is still with her कारण के एनी जे बदी यादो छे ए बूक मांग कित करे ली छे अने यादो पर थे वू प्रतित थाय चे के ते निमाता जे छे ए नमात्र एनी डॉटर ने परन्तु विश्वा मां जे भी वस्तु जेने वाहल करता हाता प्रेम करता हाता एन ए छोडवा मांगता न हता from my notes date or dated January 21, 1985 January 21, 1985 मारी नोंद पोथी माती हावे एनी जे बूक छे एनी जे नोंद पोथी छे माती वात करे छे my mother continue to amaze me मारी माताय मने आश्चर चकित करवानू चालू राख्यू despite what is happening to her body she continues to appreciate nature and the small bits of life her room number 235 has a large window she enjoy watching birds be easily flying outside तेमना शरिनू जे कई पन थाई माला मेनू जे बौडी छे साथ आपी रायू नहतू तेमने कुदरतने जिवन नाना ना ना प्रसंगोने प्रशंशा करवानू शरू राख्यू चे चालू राख्यू छे तेमना रूम नंबर बसोने पातरेस मां मोटी बारी चे बाहर उड़ता पक्षी ओने जोवा माटे अथवा तो एने जोता तेनी खुब ज आनंद माने चे तेनी खुब गमे चे हर पेन इस ओसम या ओसम या ओसम मेटले ए अद्भूता संदर माना थी पड़नतू असही चे तेमनी पीडा के विचे सक्खत असही चे शी के नो लॉंगर सिट अप और तेनी जे चे ए लांबो समे बेसी शकता न हता तोड़ी इस हर दॉटर्स ग्रांट संस बड़े और सम्हाव शी मैनेच तो राइट अनौट तो हीम आजे एना अड़के तेमना पोत्र नो जनम दीवस छे ए तेमने तेने नोंद लखवानो प्राइतने करियो means that she is severely have a pain पन छता तेना ग्रांट संन नो बड़े होई ए बेस्वा माटे पन सक्षम न हता छता तेनी ए ए नोंद पोत्र हीमा नोंद करिछने एना विशे लख्यू छे One day I will tell him of the unimaginable अलेके अकल्पनिया amount of efforts his grandmother put into writing this note एक दिवस हुँ तेने लेके जनो पोत्र छेनी वाद करा छे के एक दिवस हुँ तेने कहिश के तेना दादी माए तेने नोंद लखवा माटे केटला अकल्पनिया प्राइतन करिया छे केटलू एने स्ट्रगल करुछ On a warm day in February I opened the window in the room or in her room the soft scented air spilled in जारे फेबरुवारी ना एक हुफाला दिवसे में तेमना रूम नी बारिक खोली सुगंदित हवा रूम मा फेलाई एने जे it sprinkled in the room My mother opened her eyes and asked is the grass beginning to grow मारी माताय पोतानी आखो खोली ने पुच्छू शूँ गास उगवानों शुरू कर दिदू छे अतो तो थाई गयू छे I closed my eyes and stream of memory ran across में मारी आखो बंद करी एने यादगीरी नो प्रवा वेहवा लाग्यो अने जे भी एने आखो बंद करी के ते नी ने एने मम्मी नी नी मदर नी जे डाईरी हती अमाती बद्दू जे वे द्रश्यमान थे रूँ छे from my diary when I was five years old जारे हूं पांच वरश्नी हती तारे मारी डाईरी माती I have stepped out of the house in the middle of summer night to watch the grass and flowers in our garden उनाडा नी मदरादरी अमारा बगी चमा गासने फूलो जो माते हूं गरनी बहार निकडी भाक्ती बहारा suddenly my mother is at my side instead of sending me back to bed she joins me we sit where together we sit that together हवे शुकेचे दोस्तों यहां के अचानक मारी माता बारी मा अथवा मारी बाजु मा आवया चे आने मारी पथारी पर जेने लई जवाने बदले आने चर्चा करे चे एने एंजोई करे चे लिस्ते लिस्तों यहां के चे लुक आने यह बाकणा पर बैसे चे अने हुँ त्या इमनी आखो मा एंचमक जोता जोता सुई जाओ छो I remember the day my mother asked that I write a last message from her to each member of the family मनी याद चे एक दिवस याद चे जारे मारी माते मनी पूच्चू के में ते मिना वती कुटूमना दरेक सबेने अंतीम संदेशों लख्यों चे अने ए पूचे चे अने पच्छी जवाब शुआ पचे I wrote through my tears में रड़ता वदने लख्यू मारी आखो मा आसू हता अने रड़ता रड़ता में लख्या चे संदेश हाओ I was aware that while my mother has accepted her death I hadn't हुँ जानती हती के जारे मारी माता ये तेमना मृत्यूने स्विकार्यू हतू पन, परंतू, मैं नहीं मतलब, she is also struggling for that over the next few days my mother wanted to talk about her life so we begin our long final conversation खूब अदबूत वाकेच दोस्तो पच्छी ना केटलाग दियूसो सुधी मारी माता ने तेमना जीवन विशे वाद करवानी इच्छा हती तेथी अमे लांभी अने छली अने अन्तीम वातो शरू करी because her mother was very critical as we talk the picture of my mother's life grew stronger जेम जे मामे वातो करवाला गया तेम तेम मारी माता ने जीवन नू चे चित्र चे वदूने वदू मजबूत थदू गयू from my mother's book जूए हवे बूक माती विशेश शूवाचे चे I haven't forgotten what it's like to be young or the hopes and anxieties and the sensation in everything you do is going to advance of Rick your life दोस्तों कुब स्रस वाक्या चे के मारी माता नी बूक माती में वाचू के युवान होवानी लागनी केवी होए ते हूँ भूली नथी दरीक बाबद मां मारी आशा हो अने चिंता हो अने सम्वेदना तमने जीवन मां आगल धकेले चे मातवा तमारा जीवन नो विनाश पन करे चे खुबच अद्बूत वाक्या चे नो इन बिट्वीन यू आर यंग अले के चे के जारे तेमें युवान हो त्यारे आब अनने वच्चे कशू हतू नथी मालब वन यू आर यंग तर इस नथी बिट्वीन यू नथी बिट्वीन यू नथी नथी पर जावन होती मारी बेहने डांसिंग ना किटलाक मुश्कल स्टेप अटले के जे डांस न स्टेप अटा ए शिख्या इन दोस देज आई थोट आ वूद बिट्वीन यू नथी बिट्वीन यू नथी बिट्वान विट्वान होतू परंतु ये मात्र स्वपन हतू दरे यूवानने आविलागनियों थाती होचे जारे पन यूवा अवस्तामती पसा थाता होचे कि आवान तो बी अएक्टर लाइफ मा केक आवू बनवा मांगे छे होचे बिट्वा और यूवा अजों चाप्टाम मा होतू यूवान न वात्वैं यूव केश ही न फंपट्र लाइफ मारू चेश थाताव ना बनवा उनल तो और सेट्वा केहएं प्रेंश झेग डेफिनेटल एक शब्द मां तरबतोड थेरो हुए उलागी रहु जो यह आगर शुता है छे She had seen a man fall from a roof हवे फरिवा जो यह शुके छे के lying in the hospital my mother had other dream one morning she awoke and told me of her dreams ले के छे के hospital नी पथारी मां जरे एस हुता हाता जागे आने मने कही हुँ के मने एक स्वपन आवियु चे नी एक सपन जो यूँ छे के ते जागे आने मने तेना सपन विशे वात करी शु जो यू? She had seen a man fall from a roof ते नी एक मानस ने छापरा पड़ती नीचे पड़ता जो यू All that day her thoughts were of falling ते दिव से अक्षो दिवस ते बना जी विचारो चे पड़वा ना जी विचारो हाता पड़वा विशे ना जी विचारो हाता Don't be afraid I showed her Of course I will catch you For those years when I was growing up You caught me, now it's my turn खुब अदभूत वाद करी चे यां दिक्रिये नी माताने Mytrasoo के चे के तमें चिंता ना करो में तेमने खात्रिया पी डर्शो नहीं अलबद हू तमने पकड़िश अलेके तमें जो पड़ी जशो तो तमने पकड़िलेश आटला वर्शो थी जारे मारो उचे थयो होतो तेर तमें मारी संबाद राकी हाती जरे हूँ पड़ती हती तमें बने पकड़ी हती हावे मारो बारो छे Now it's my turn Her face relaxed under the oxygen mask तिने नों चेहरो छे oxygen mask मा रहला चेहरामा राहत दिखाई रहे हती But I knew there would come a time and soon when I would have to let her go परन्तु हूँ जानती हती के तरत ज तेमने विदाया पानो समय पन आवशे And so would she अने समय आवशे ने तरबाद ये समय आवी गओ From my notes March 1, 1985 जो ये शुदाई दुस्तो हूँ या She is very weak and her breathing is irregular हवे तेनी जे खे खुब अशक तथे गया चेने तेनी जे स्वसन नी करिया चे अनियमी तथे गया चे But her spirit is still connected to the world परन्तु तेमनो जे जुस्सो जे खे अजुपन विश्व साथे जोडाया लो जे When I held the pot of flower close to her She said delightedly Oh that's so pretty Isn't it wonderful how life goes on? जारे में तेमनी सामे फूलोनू कुंजो गुलतस्तो राख्यो तेरे तेमने आनन्द पूर्वक कहु कारे केटला संदर फूल चे The next to last evening of my mother's life She stayed out of the window into the blackness अने मारी माता जिवन नी अंती में सांजे शुन्य मनस्क थे ने बारी नी बाहर जोवा लागे जे अने ए नी बारी जे जे नी बाहर जोई ने के चे शुके चे What are you looking at? I asked her मैं पूछू हमने के तमें बाहर शुन जोई रहा आच Nothing She replied तेनी मने जाब अवे के कई नहीं Well, I said look at me सारू मैं कईू मारी सामे जुओ More than anything else I wanted her last moments More than anything else I wanted them to be spent looking at the face of someone who loved her Bija कोई बाबत करता वदू हूँ तेमनी छेली ख़णों मैं सामे जोई एवू इचती हती हूँ तेक शणों ने एवी वेक्ती साथे पसार करवा इचती हती के जे तेमने चाहती हुए सतत तेमनी सामे एनो जे चेहरो रहो जी ये के जे अमने खूब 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 चाहे चे And then The summer after my mother died When the first yellow lily appeared I ran into the house to telephone my mother with the news मारा मा नम्रुत्यू परश्चात उनाडा मा जेरे प्रत्वगत पीडा लीला फूल देखाया तेलीफोन मारफत आ समाचार मारी मातने आपाहू घर नी अंदर दोडी गई Then I remember that she is no more Even now I keep thinking of things I owe to tell her Things I want to ask her She had a way of giving perspective to my life दोस्तों कुब अदबूत बाद करेशे के जरे पहली वार मारा घरे अत्वादा माय फूल खिलू ले भागती बागती समाचार आपा जाऊचा फोन पासे She was the most important person in my life This is what the writer is feeling at this moment अने खुबच एवाद ने मिस करी लेच From my mother's book, what she said further When I turned 17, someone asked me how it feels or felt to have arrived at such an age Well, even though my body isn't the same, I am still the same I will always be the girl who loved cats and flowers And raised home from school to practice my dancing lessons Inside, I am still that person I miss that person Who amaysh a baal ki chhu Je biladi ne hane phuulone prame karay chhe Tha tha, schoole thi ghar e dancing na abhyas maaate Doadti doadti bhaagti bhaagti yaawe chhe Who andar thi haju ek prakarni atho adho age prakarni vyakti chhu Manne eva vyakti ni unapas saalve chhu I miss that person Friends, this is a wonderful chapter friends Joghi tamme ek maata ane putra bhaache na savwaadwa kitala adboot chha Ane ee banne ek bija ane khub jho prame karay chha Ane I am sure kya apart tamne kub saratati samjai gai washa If you still have any query or doubts for this particular chapter Text me in a comment box, I will try my best to answer you on time Thank you so much once again for being with us on Purwaniil education Stay tuned and God bless you all